बिहार का प्रमुक्तियोहार चट पर्फ शुरू हो चुका है हाला कि अब यह लोक आस्था का पर्फ बिहार से निकल कर पूरे भारत सहित विदेशों में भी प्रसिद्ध हो चुका है ये पर्फ संस्कृति का एक अद्भुत उदाहरन है इस दोरान पहनावे, खानी, व्यंजन समेथ भक्ती की बहतरीन जलक देखने को मिलती है यह पर्फ नहाय खाय के साथ शुरू हो जाता है देकिन इस पर्फ में ठेकवे का महत्व और भी बढ़ जाता है ठेकवे के प्रसाद से ही व्रती भगवान भासकर को अर्ग देती है ऐसा माना जाता है कि भगवान सूर्य को ठेकवा का प्रसाद पसंद है इसलिए इस ठेकवे का महत्व काफी बढ़ जाता है कहा जाता है कि छट के प्रसाद में अगर ठेकवा नहीं मिले तो वह प्रसाद अधूरा माना जाता है ऐसी मान्यता है कि भगवान सूर्य को ठेकवा बहुत ही प्यारा है इसे शुद्ध गेहुं के आटे और गुड को मिलाकर घी में चाना जाता है इसमें नारियल, छोहारा और किश्मिश भी टाला जाता है इसे बनाने में शुद्धत का पूरा खयाल रखा जाता है व्रती स्नान करने के बाद मिट्टी के चूले पर ये पकवान बनाती है वहीं आम के लकडी का प्रयोग जलावन के रूप में किया जाता है बिहार में ठेकवा लोग गीतों के मधुर तान पर बनता है जब व्रती ठेकवा बनाते हैं तो इसके साथ छटी मईया के गीत भी गाते रहते हैं सूरे देवता के प्रसाद की तैयारी करते समय मधुर गीत गाना परंपरा बन गया है वैसे ठेकवा हर त्योहार में बनने वाला विशेश पकवान है लेकिन लोग आस्था के महापर्फ छट में ठेकवे का एक अलग महतु है क्योंकि इसे ही छट का महत्व पून प्रसाद माना जाता है हलाकि ठेकवा कब से बनना शुरू हुआ और इसका इतिहास क्या है ये कोई नहीं जानता लोगों का मानना है कि ठेकवा का प्रचल तब से है जब एक जगा से दूसरे जगा जाने के लिए साधन तक नहीं थे उस समय गाडिया नहीं चलती थी लोगों को दूर कहीं जाना रहता था तो ठेकवा लेकर निकल पड़ते थी और जहां भी भूख लगती थी लोग खा लेते थी इससे भूख भी मिट जाती थी वहीं अजल्दी खराब भी नहीं होता था ये कई दिन तक वैसा ही रह जाता है जैसा बनने के दौरान ये होता है आज नौकरी की तलाश में या फिर परीक्रा देने वाले छात्र कहीं दूर जाते हैं तो घर से ठेकवा लेकर ही निकलते हैं वहीं वैग्यानिक लिहाद से भी ठेकवे को सेहत के लिए फाइद अमन माना गया है हटा, गुड और घी तीनों ही सेहत के लिए अच्छे होते हैं और बदलते मौसम में ये तीनों चीजें इम्म्योनिटी को बढ़ाती है इसलिए सर्दी जुखाम और ठंड से शरीर की रक्षा करता है बहरहल छट में सूर्य भगवान और उनकी बहन की पुजा की जाती है धार्मे ग्रन्तों में ब्रह्मा जी की मानस पुत्री छटी मैया को कहा गया है शास्त्रों में भी छट मैया को माता का त्यायनी का स्वरूब माना गया है इसलिए इस पर्व में ठेकवे की महता बहुत है